Hello everyone, आप सबका स्वागत करता हूं एक बार फिर से अपने इस यूट्यूब चैनल digitechgyan में। तो School of Eminence के संबंध में जो अपडेट्स है वो आ रही हैं। तो अब जो 9th class की एडमिशन क्योंकि होने वाली है तो उसके संबंध में बहुत बड़ी जो अपडेट है वो आ चुकी है। तो डिपार्टमेंट की तरफ से 15 दिन का जो प्लान है, जो Schedule है school of eminence class 9th के लिए वो जारी कर दिया गया है। तो अब 9th class के जो स्टूडेंट है वो मंडे से 15 मई से अपनी जो School है जहाँ पर उन्होंने एडमिशन करवाई है वहाँ पर जाकर जो एडमिशन करवाएंगे और जो भी Schedule होगा 15 दिन का पूरा Schedule बना दिया गया है। तो आपको अब वहाँ पर School of Eminence में क्या क्या देखने को मिलेगा, आपको वहाँ पर क्या करना होगा, तो उसके बारे में सभी चीज़ें वहाँ पर बताई गई हैं। तो आप इस जो पेज होगा उसको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक होगा वहाँ से भी उसको पेज को डाउनलोड कर सकते हैं, Schedule को देख सकते हैं, या फिर telegram channel पर भी आपको हमारा ये जो Schedule है वो मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 15 days plan for school of eminence. तो यहाँ पर आपको 15 days plan of school eminence का यहाँ पर मिल जाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले बात करेंगे 15 मई को। तो 15 मई को सुबह 9 बजे से 12 बजे तक school to get over for school of eminence section at 12 PM। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सबसे पहले तो welcome किया जाएगा स्टूडेंट्स पेरेंट्स का, उसके बाद रजिस्ट्रेशन होगी, उसके बाद 1-on-1 orientation होगी विद क्लास टीचर के साथ, उसके बाद हैंड ओवर होगा 15 days schedule to the students. ये जो Schedule है ये आप सभी को मिल जाएगा, तो आप वहाँ से आपको School से भी मिल जाएगा। आप हमारे यहाँ से डिस्क्रिप्शन में जो लिंक होगा वहाँ से भी इसको Schedule को डाउनलोड कर सकते हैं, देख सकते हैं। उसके बाद रिटर्न कंसोनेंट लिया जाएगा पेरेंट्स से। तो ये जो स्टेक होल्डर्स होंगे इसमें स्टूडेंट्स होंगे, पेरेंट्स होंगे, टीचर स्टूडेंट पेरेंट्स होंगे और लास्ट में टीचर पेरेंट्स आपस में जो कंसोनेंट है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट जो होगा वो 16 मई है। 16 मई को जो सुबह 9 बजे Schedule रहेगा वो interaction with honourable education minister की तरफ से जो इंटरेक्शन करवाई जाएगी। तो उसके बाद जो इंटरेक्शन होगी वो चीफ मिनिस्टर की तरफ से करवाई जाएगी। उसके बाद जो 12 बजे इनका नॉर्मल सब्जेक्ट क्लासेज जो है वो शुरू होंगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो ऑनरेबल जो एजुकेशन मिनिस्टर हैं या चीफ मिनिस्टर जी हैं, जब उनसे इंटरेक्शन होगी तो टीचर होंगे, स्टूडेंट्स होंगे और पेरेंट्स होंगे। उसके बाद जो क्लासेस लगेंगी वो स्टूडेंट और पेरेंट्स के साथ जो नॉर्मल सब्जेक्ट क्लासेस हैं वो लगाई जाएंगी। हाँ जी, तो नेक्स्ट यहाँ पर 17 मई को बुधवार को यहाँ पर Schedule बताया गया है कि पूरा टाइमिंग यहाँ पर बताई गई है। तो यहाँ पर जो जो Schedule है यहाँ पर दिए गए हैं। असेंबली होगी, मूवी दिखाई जाएगी आपको, लंच ब्रेक होगी, उसके बाद क्वेश्चंस होंगे क्लास टीचर्स के, उसके बाद नॉर्मल सब्जेक्ट क्लासेज जो हैं वो चलेंगी। नेक्स्ट 18 मई को थर्सडे को सुबह 8 बजे से 2 बजे तक आपकी नॉर्मल सब्जेक्ट जो क्लासेस हैं वो चलेंगी। उसके बाद 19 मई को फुल डे होगा आपका फील्ड ट्रिप। तो इसमें टीचर, स्टूडेंट, जो स्कूल मैनेजमेंट कमेटी के होंगे, पेरेंट्स होंगे 2-3 वो होंगे। उसके बाद 20 मई को सैटरडे को 9 बजे से 2 बजे तक जो Schedule दिया गया है, तो यहाँ पर डिस्कशन होगी। उसके बाद lunch break, normal subject classes चलेंगी। और 21 को संडे है, संडे की छुट्टी रहेगी। उसके बाद 22 मई को 8 बजे से आपकी जो नॉर्मल क्लासेस है वो चलेंगी। 23 को हॉलीडे रहेगी आपको। उसके बाद 24 को आपकी नॉर्मल सब्जेक्ट क्लासेस, 25 को भी सब्जेक्ट क्लासेस, 26 को आपका फिर एक फील्ड ट्रिप होगा। उसके बाद 27 को फिर डिस्कशन होगी, लंच ब्रेक, सब्जेक्ट होगी, आपके सब्जेक्ट क्लासेस चलेंगी। नेक्स्ट 28 मई को संडे होगा, उसकी छुट्टी रहेगी। 29 को भी आपकी नॉर्मल सब्जेक्ट क्लासेस चलेंगी। उसके बाद 30 मई को आपकी SOL session होगा, लंच ब्रेक होगा, नॉर्मल सब्जेक्ट क्लासेस चलेंगी। और 31 मई को आपकी नॉर्मल स्टडी होगी और आपको हॉलीडे होमवर्क दिया जाएगा, क्योंकि जो हॉलीडेज़ है वो 1 जून से लेकर 30 जून तक होने वाली है। तो इसलिए आपको जो नॉर्मल स्टडी में जो भी आपको करवाया गया होगा उसकी रिकॉर्डिंग ही आपको जो हॉलीडे वर्क है वो दिया जाएगा। तो इस तरह जो 9th class का पूरा Schedule है आपकी स्टडी के रिगार्डिंग या और भी जो भी प्लान है वो सारा यहाँ पर बता दिया गया है। तो अब आप आराम से अपना जो एडमिशन है वो करवाइए और आपकी जो क्लासेस है वो शुरू हो जाएंगी। तो काफ़ी सारे जो आपके डाउट्स हैं वो भी इस Schedule में क्लियर हो गए होंगे, क्लासेस कैसे लगेगी, क्या होगा वहाँ पर। तो आप अपना जो डॉक्यूमेंट्स है वो जरूर साथ में लेके जाइएगा जब एडमिशन होगी। तो कोशिश करिए कि अपना जो नियर बाई आपको School of Eminence पड़ता है वहाँ पर ही अपनी जो एडमिशन है वो करवा लीजिए। तो जल्द ही 11th class का भी रिजल्ट आने वाला है, तो उनके लिए भी जो Schedule है वो जारी हो जाएगा। तो आज की इस वीडियो में यही अपडेट्स है। तो इसी तरह की और भी अपडेट्स जानकारी लेने के लिए बने रहिएगा हमारे साथ, और इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर कर लीजिएगा, और चैनल में नहीं है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए आज की इस वीडियो को यहीं ख़त्म करूँगा, मिलूँगा आपसे नेक्स्ट किसी और इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।